दोस्तों, इस वीडियो में मैं आपको ऐसे रोमांटिक और मज़ेदार सवाल बताऊंगा जिसे पूछकर आप अपने पसंद की लड़की को इम्प्रेस कर सकते हो। आप सब लोग ये जानते ही हैं कि लड़कियां रोमांटिक बातें बहुत पसंद करती हैं और रोमांटिक बातों से ही लड़कियों को बहुत जल्दी पटाया भी जा सकता है। तो इन सवालों को किसी भी लड़की से पूछने पर आपको रिज़ल्ट अच्छा ही मिलेगा। तो चलिए शुरू करते हैं। सवाल नंबर एक, आप जिस लड़की को भी पटाना चाहते हो, चाहे वो आपकी जान पहचान की हो या बिल्कुल भी अनजानी हो, आप कुछ देर उसके तरफ देखते रहिए, फिर उसके पास जाकर उसे बड़े प्यार से बोल सकते हैं, क्या तुम जादूगर हो? इतना सुनकर लड़की यही कहेगी, नहीं या फिर क्यों? तब आपको बोलना है, क्योंकि मैं जब भी तुम्हें देखता हूँ मेरे आसपास की सारी चीज़ें गायब हो जाती हैं, तुम्हारे सिवा मुझे और कुछ भी नज़र नहीं आता। सवाल नंबर दो, आप जिस लड़की को चाहते हो या जिसे पसंद करते हो उस लड़की को एक दिन ये सवाल ज़रूर पूछना, क्या तुम आईना हो? लड़की कहेगी नहीं। आप एक प्यारी सी मुस्कुराहट के साथ कहो, क्योंकि मैं जब भी तुम्हें देखता हूँ तुम में मैं ही नज़र आता हूँ। दोस्तों, एक बहुत ही रोमांटिक सवाल है जिसका जवाब अगर ठीक ढंग से दिया जाए तो किसी भी लड़की का दिल पिघल जाएगा। सवाल नंबर तीन, अपने गर्लफ्रेंड से या अपने क्रश के साथ बात करते करते बातों बातों में अचानक से ये सवाल पूछ सकते हो, क्या तुम हवा हो? आपके इस सवाल को सुनकर लड़की चौंक जाएगी, आपसे पूछेगी क्या मतलब या फिर क्यों? तब आप अपने दिल पर हाथ रखकर कहो, तो तुम्हारे बिना मेरी सांसें क्यों रुक जाती है? दोस्तों, थोड़ा सा सोचकर देखिए, यह कितना रोमांटिक लाइन है। आप उस लड़की की तुलना अपनी सांसों से कर रहे हो और लड़की के लिए इससे बड़ी बात क्या हो सकती है। नंबर चार, जिस लड़की को आप पटाना चाहते हो वो लड़की आपसे फ्रेंड या उसके साथ आपका अगर दोस्ताना जैसा रिलेशन हो तो आप उसे कह सकते हो, तुम्हें मालूम है तुम कैसी दिखती हो? लड़की ज़रूर यही पूछेगी कि कैसी दिखती हो। तब आपको थोड़े से स्माइल के साथ कहना है, बिल्कुल मेरे होने वाली गर्लफ्रेंड जैसी दिखती हो। लेकिन दोस्तों, ये लाइन किसी भी अनजानी लड़की पर नहीं मारना है, क्योंकि रिएक्शन उल्टा भी हो सकता है और मार भी खानी पड़ सकती है। तो दोस्तों, खुश रहिए, मज़े में रहिए, फिर मिलते हैं।